Hello guys, welcome back to my channel. आज हम बात करने वाले हैं UNIT 3 के फिफ्थ चैप्टर की, UNBEATABLE SUPER MOM MARY KOM। ये बहुत ही प्यारा सा चैप्टर, MARY KOM का नाम आपने सुना ही होगा। Indian female boxer, world champion रह चुकी, कम से कम 5 से 6 टाइम वो वर्ल्ड चैंपियन रह चुकी है बॉक्सिंग फील्ड में। एंड इनके ऊपर एक बायोपिक मूवी भी बनी थी MARY KOM, जिसमें प्रियंका चोपड़ा ने काम किया था। सो आई गेस आपने वो भी देखा ही होगा। सो, बहुत ही इंस्पायरिंग स्टोरी है MARY KOM की, बहुत ही स्ट्रगलिंग स्टोरी है ये। बहुत ही ज्यादा मेहनत करके आफ्टर बीइंग अ मदर, यहाँ पे टाइटल में दिया है UNBEATABLE SUPER MOM, मॉम इसलिए टाइटल दिया है यहाँ पे कि ये आफ्टर बीइंग अ मदर, एक इनकी शादी हो चुकी थी, ये ट्विंस इनके लड़के हुए थे, उनके बाद उन्होंने फिर बॉक्सिंग में अपना करियर फिर से लाइक चालू किया और world champion, boxing world champion बन चुकी है ये। एंड इन्होंने इंडिया के लिए पहला ओलंपिक बॉक्सिंग में Olympic medal in female category किसी ने कभी लाया नहीं है। सो, बहुत ही इंस्पायरिंग स्पोर्ट्स वुमेन है MARY KOM, जिन्होंने बहुत सारी चीजें हासिल की है एंड बहुत लोगों को इंस्पायर करती है, बहुत लोगों को सपोर्ट करती है। एंड बॉक्सिंग फील्ड में ये लाइक सभी इनको जानते ही है। Okay, so let's let's read about her. Currently ये uh, एक by appointed by president, appointed by president of India, इनको मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी बनाया गया था राज्यसभा में। सो, ये you know लाइक वो चीज भी देखती है, लाइक पॉलिटिक्स के हिसाब से भी देखती है, डेवलपमेंट का बॉक्सिंग फील्ड का डेवलपमेंट इन इंडिया वो देखती है। एंड स्पेशली फॉर वुमेन, जो हमारे यहाँ पे स्पोर्ट्स का इतना इंपॉर्टेंस नहीं दिया जाता है जितना दूसरे कंट्रीज देते हैं, जितना ओलंपिक गेम्स में और दूसरी चीजों में, वर्ल्ड वाइड गेम्स में दूसरी कंट्रीज बहुत ही ज्यादा फोकस रहती है, लेकिन इंडिया में इतना हर चीज नहीं चलती है। बहुत बहुत सारे पॉलिटिक्स हम देखते हैं, बहुत सारी you know गलत चीजें हम देखते हैं कि लोगों को चांस नहीं मिलता है या लोगों को मोटिवेशन नहीं मिलता है। सो MARY KOM एक अपनी संस्था भी चलाती है जिनमें वो बॉक्सर्स को ट्रेन करती है एंड uh, अपने जैसे और बेहतरीन बॉक्सर्स बनाने की कोशिश करती है। सो, आज की हम ये कहानी पढ़ेंगे, इसके अंदर इंटरव्यू भी है उनका, जो उन्होंने दिया था। सो इंटरव्यू फॉर्मेट में या आधा चैप्टर आपको इंटरव्यू फॉर्मेट में मिलेगा, जिससे आपको आइडिया आएगा कि राइटिंग स्किल्स कैसे आपकी सुधारनी है, कैसे आपको किसी भी पर्सनालिटी का, सेलिब्रिटी का इंटरव्यू लेना है। तो ये चीज आपको काम आएगी। तो आई वुड सजेस्ट यू कि आप ये इंटरव्यू जरूर लिखे, लिखेगा एक बार अपने किताब में। And, uh, let's just start the chapter. Uh, Mary Kom, uh, Chungneijang Mary Kom, I don't know इनका प्रोनाउंसिएशन मैं सही कर रहा हूं कि नहीं, बट, uh, ये मणिपुर की है एंड वहां के नेम्स वैसे होते हैं, उस हिसाब से ये नाम है। Chungneijang Mary Kom was born on 24th November 1982, better known as Mary Kom, is an Olympic Indian boxer hailing from the Kom tribe in Manipur. तो कॉम जो उनका सरनेम है, ये वही ट्राइब, जो ट्राइब, ट्राइबल पीपल होते हैं वो ट्राइब का नाम है, मणिपुर का ये ट्राइब है, वहां से बिलोंग करती है ये। She is a 5-time world amateur boxing champion and the only women boxer to have won a medal in each one of the 6 world champion. तो जितने भी वर्ल्ड चैंपियंस हो चुकी है सब में वो मेडल जीती हुई है, जिसमें से 5 बार तो वो वर्ल्ड चैंपियन बनी हुई है खुद। Nicknamed Magnificent Mary, she is the only Indian women boxer to have qualified for the summer 2012 Summer Olympics, competing in the flyweight, that is 51 kg का कैटेगरी को फ्लाईवेट कैटेगरी कहते हैं, flyweight category and winning the bronze medal. पहली वुमेन है जिस, जिन्होंने ओलंपिक्स में मेडल जीता था बॉक्सिंग के लिए। There had to be one successful story if Indians were to survive in sports, and we have that story now. So पहली लाइन में ही देखो कैसा लिखा हुआ राइटिंग, ये चैप्टर पूरा राइटिंग स्किल्स के हिसाब से आपको बहुत काम आएगा। कैसे इंटरव्यू के पहले हमको इंट्रोडक्शन देते हैं पर्सनालिटी के बारे में, वैसा यहाँ पे आर्टिकल लिखा हुआ है जैसे आपको न्यूज़पेपर वगैरह में मिलेगा, मैगजीन्स वगैरह में मिलेगा। तो पहली लाइन में ही कह रहे हैं कि इंडियंस को स्पोर्ट्स में, अ, अ, सर्वाइव करने के लिए, उधर टिके रहने के लिए एक सक्सेसफुल स्टोरी की जरूरत थी और वो स्टोरी आज हमारे पास है। Enough has been said about this great warrior who conquered the world. हमने बहुत कुछ बोल लिया इस ग्रेट वॉरियर के बारे में जिन्होंने पूरी दुनिया को कब्जे में कर लिया। This warrior is none other than Mary Mangte Kom, the conqueror and the comrade. She is famed as 5 times world boxing champion and the only boxer to win a medal in every one of the 6 world championships. So ये वॉरियर कौन है? MARY KOM ये वॉरियर है। और देखिए कॉन्करर की स्पेलिंग क्या होती है और कॉमरेड की स्पेलिंग क्या होती है, ये आपको पता होगा ये क्या उन्होंने किया है। लाइक, कॉन्करर की स्पेलिंग क्या होती है? सी से होती है, राइट? कॉन्करर, कॉन्करर, राइट?
कॉन्करर जो कॉन्कर करता है चीजें, राइट, कॉन्कर, राइट, कॉन्करर। तो यहाँ पर देखिए कॉन्करर का उन्होंने कैसे उनके सरनेम का इस्तेमाल करते हुए वो वर्ड पूरा बनाया हुआ है। कॉमरेड का स्पेलिंग भी सी से होता है, कॉमरेड, कॉमरेड का स्पेलिंग भी सी से होता है, तो उन्होंने उनका सरनेम का वो लाइक यूज करके बताया हुआ है। तो ये एक थोड़ा सा देखिए यूनिक वे ऑफ राइटिंग, कैसे हम जिसके बारे में बात कर रहे हैं उसकी हम तारीफ करने के लिए हमने ऐसा उनको टाइटल दिया हुआ है। Uh, let's read ahead. Uh, she, uh, in the, in the 2012 Olympics, she became the first Indian women boxer to qualify and win a bronze medal in 51 kg flyweight. तो ये इनका जो बॉक्सिंग हुआ था बहुत लाइक ऑलमोस्ट पूरे, uh, वर्ल्ड ने, पूरे, uh, वर्ल्ड ने देखा था, इंडियंस स्पेशली, क्योंकि कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोई विमेन बॉक्सर ओलंपिक्स तक पहुँची है। एंड ये, uh, uh, इतने फाइनल राउंड्स तक पहुँची थी एंड ब्रॉन्ज मेडल, uh, वो जीती थी। इन्होंने इनकी सारी फाइट्स जितनी भी I guess 4 to 5 fights हुई थी उनके, अ, जो बहुत ही बेहतरीन सारे के सारे हुए थे, लेकिन वो बाद में, अ, एक, अ, फाइटर से, एक बॉक्सर से वो हार जाती है। सो उन्हें थर्ड प्लेस मिला था। Okay, so third place is for bronze medal. So फिर भी बहुत बड़ी बात है इतने इंटरनेशनल लेवल पे अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट करते हुए, अ, you know medal जीतना। Kom was born in Kangtai village, Moirang Lamkhai in Churachandpur district of rural Manipur in eastern India. तो इनका अभी पूरा लाइक लोकेशन पूरा देखिए कैसे दिया है, छोटे से बड़ा होते जा रहा है। आप एड्रेस जनरली कैसे लिखते हो, आप अभी कभी भी अपना एड्रेस बताते हो तो देखो राइटिंग स्किल्स, यहाँ पे मैं आपको इस चैप्टर में राइटिंग स्किल्स भी समझाते जाऊँगा कैसे कोई चीज लिखी जाती है। तो जरा देखिए कि हम उनका लोकेशन कैसे बताते जा रहे हैं, छोटे से बड़ा जगह होते जा रहा है। पहले विलेज का नाम दिया हमने, विलेज का नाम दिया, फिर हमने एक पर्टिकुलर एरिया वहाँ पे है मोइरांग, उसका नाम लिया, जो कौन से डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद बड़ा नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट आता है तो डिस्ट्रिक्ट का नाम लिया, और डिस्ट्रिक्ट के बाद फिर स्टेट आता है तो फिर स्टेट का नाम लिया, और बाद में स्टेट कौन से कंट्री के कौन से साइड पड़ता है तो फिर वो ईस्टर्न इंडिया हमने बोला। तो ये जरा सीक्वेंस देखिए, कोई चीज कैसे लिखी जाती है, कैसे किसी चीज का इंट्रोडक्शन किया जाता है, तो ये चीज भी हम यहाँ पे सीखते जाएँगे। इंग्लिश राइटिंग स्किल्स का ये पार्ट होगा आपका। मैंगटे टॉम, मैंगटे Tompa Kom and Mangte Akham Kom were tenant farmers who worked in jhum fields. Kom grew up in humble surroundings, helping her parents with farm-related chores, going to school and learning athletics initially and later boxing simultaneously. Her father was a keen wrestler in his younger age. तो अब उनके फादर मदर का नाम दिया है, जो अगेन थोड़ा सा एकदम अलग सा है प्रोनाउंसिएशन में।
Mangte Tom Tompa Kom and Mangte Akham Kom. ये फार्मर्स, ये दोनों उनके पेरेंट्स फार्मर्स रहे हैं। टेनेंट फार्मर्स यानी जो खुद की लैंड भी नहीं होती है, वो दूसरे के लैंड पे काम करते हैं, वो भाड़े पे लेके। झूम फील्ड्स, ये आपको अब पता होना चाहिए, झूम हम लोग GEOGRAPHY में पढ़ चुके थे, झूम फील्ड्स किसको कहा, कहा जाता है। हालांकि यहाँ पे आंसर दिया हुआ है आपको, लेकिन ये आपको पहले से पता होना चाहिए, हमने GEOGRAPHY में पढ़ा था कि शिफ्टिंग कल्टीवेशन वाले फार्मिंग स्टाइल को झूम फील्ड्स कहते थे। Kom grew up in humble surrounding. Humble surrounding मतलब ज्यादा एकदम कोई शोर शाह से ला, एकदम लेविश लाइफस्टाइल नहीं थी, सिंपल सी एकदम पुअर कंडीशन वाली लाइफस्टाइल में रही है। एंड वो बचपन से ही एथलेटिक्स में थी, अपने स्कूल में एथलेटिक्स में पार्ट लिए, लेती थी। एंड साथ ही साथ धीरे धीरे बॉक्सिंग का उन्हें क्रेज आया था। अब वो बॉक्सिंग का क्रेज कब आया था वो हम सब देखेंगे। She had an eager interest in athletics since childhood and the success of Dingko Singh, तो ये जो है डिंको सिंह जो है ये बॉक्सर थे। A fellow Manipuri returned from the 1998 Bangkok Asian Games with a gold medal. तो ये बैंकॉक एशियन गेम्स हुए थे तब ये मणिपुर के ही ये डिंको सिंह, ये एक बॉक्सर है जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। और ये जब रिटर्न आए थे तो मणिपुर में हर एक, हर कोई आ, उनकी तरह बनना चाहता था, बॉक्सर बनना चाहता था। एंड तभी से MARY KOM जो ऑलरेडी एथलेटिक्स में इतनी, स्पोर्ट्स वगैरह में इतनी इंटरेस्टेड थी पहले से, वो बॉक्सिंग के तरफ मुड़ी। Kom recollects, uh, recollects had inspired many youngsters in Manipur to try boxing and she too thought of giving it, giving it a try. तो वही बात मैंने आपको बोली कि बहुत लोग मणिपुर में उसके बाद इंस्पायर हुए बॉक्सिंग के लिए एंड वो भी उन्हीं से इंस्पायर हुई बॉक्सिंग फील्ड को ज्वाइन करने के लिए। Mary Kom's career started in 2000 after her victory in the Manipur State Women's Boxing Championship and the Regional Championship in West Bengal. तो उनका करियर ऑफिशियली चालू हो गया जब उन्होंने स्टेट लेवल का चैंपियनशिप जीता और फिर वेस्ट बंगाल में भी रीजनल लेवल का चैंपियनशिप जीता। In 2001 she started competing at international level और 2001 से ही वो इंटरनेशनल लेवल पे कंपीट करने लगी। She was only 18 years old when she made her international debut at first AIBA Women's World Boxing Championship in United States. तो AIB is basically uh, Amateur International Boxing Association. उनके जो ये पूरे लाइक इंटरनेशनल संस्था है जो बॉक्सिंग वगैरह सब कुछ मैनेज करता है, फाइट्स मैनेज करता है वो सब। सो, ये सिर्फ 18 साल की थी जब उन्होंने अपना पहला मैच इंटरनेशनल लेवल पे किया था और सिल्वर मेडल जीता था in 48 kg weight category. Her greatness is reinforced by the way she apologized to the whole nation for not being able to win the gold. और इतना जीतने के बाद भी सिल्वर यानी सेकंड वो आई थी, फाइनल राउंड्स में पहुंच के वो हार चुकी थी, तो सेकंड आई तो सिल्वर मेडल उन्हें मिला था। सो इनकी लाइक इनकी महानता पता पड़ती है हमें जब उन्होंने कंट्री से गोल्ड ना जीतने की माफी मांगी थी, तो इससे हमें पता पड़ता है कि कितनी महान है, वो बात हमें पता पड़ती है, रीइंफोर्स हो जाती, वो बात इतनी स्ट्रांग हो जाती कि वो इतनी ग्रेट है। She is a legend for sure and an idol for all the sports women to look up to. तो वो पक्का एक लेजेंड तो है ही, लेजेंड यानी जिन्होंने इतनी महान HISTORY बना, बना दी है अपनी, और बहुत सारी वुमेन पूरे वर्ल्ड में उनको लाइक अपना आइडल मानती है। एन इंटरव्यू, तो अब ये इंटरव्यू हम देखेंगे। In an exclusive interview with Sportskeeda correspondent Taruka Srivastava, Olympic bronze medalist Mary Kom talked about her preparation for the Olympics and her elation at winning a medal. So, यहाँ पर हम एक इंटरव्यू देखने वाले हैं जो तारुका श्रीवास्तवा ने लिया था MARY KOM का, और उसमें हम जानेंगे कि कैसे वो प्रिपेयर करती है ओलंपिक्स के लिए और कैसे मेडल्स जो जीती है उसका क्या फीलिंग है। So interviewer, first things first, you are the first Indian female boxer to win an Olympics medal for India. Has the feeling completely sunk in? तो अब कह रहे हैं कि पहली बात, सबसे पहली बात तो यही, फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, सबसे पहली बात ये कि आप पहली फीमेल बॉक्सर हो ओलंपिक्स मेडल जीतने वाली, कैसा ये फीलिंग आपको लग रहा है, आपके, आप ये फीलिंग को हजम कर पाए, संक इन मतलब क्या ये आप अभी तक रियलाइज कर पा रहे हो कि आपने इतना बड़ा काम कर दिया है, ये फीलिंग आपको पूरी तरह से आपको समझ में आ रही है कि आपने कितना बड़ा काम कर दिया है ओलंपिक्स में मेडल जीत के। MARY KOM का आंसर है, I am really happy with my achievement and yes it is yet to sink in, I am just so exhilarated. तो अब कह रहे हैं कि मैं पहले तो बहुत खुश हूं इस अचीवमेंट से और अभी तक कंप्लीटली सिंक नहीं हुआ है, अभी तक मैं अभी तक इस you know moment में हूं, इस थ्रिलिंग, इस एक्साइटमेंट में हूं और ये मैं पल जी रही हूं, ये फील कर रही हूं कि ये मैंने काम किया है। सो ये येट टू सिंक इन, पूरी तरह से ये अभी तक दबा नहीं है फीलिंग, मेरे अंदर अभी भी वो थ्रिल, वो एक्साइटमेंट है जीतने का। सेकेंड क्वेश्चन है, interviewer, you were the only female representative from India in boxing, did that put additional pressure on you? तो अब ये सिर्फ ओनली फीमेल इंडिया को रिप्रेजेंट करने वाली सिर्फ अकेली लेडी थी बॉक्सिंग के लिए। हमारे यहाँ पे ज्यादा लेडी बॉक्सर्स नहीं होते uh, थे, अभी शायद ज्यादा होंगे कंपैरेटिवली देन, बट तभी तो इतने नहीं थे, वो अकेली थी। तो क्या इस बात का एडिशनल प्रेशर आ गया था उनके ऊपर कि वो ऑलरेडी अकेली है, पूरे कंट्री को रिप्रेजेंट कर रही है, तो उनके खेल में you know कोई प्रेशर उन्हें फील होता था क्या? No, not at all, I was pretty confident about myself, I knew. तो देखिए एक विनर की हमेशा यही बात होती है, भले वो बोले ना बोले लाइक टास्क होने से पहले, लेकिन एक विनर को अपने मन में ये बात हमेशा कॉन्फिडेंट हमेशा होता है अपने ऊपर कि वो ये काम करके दिखा सकते हैं, वो ये काम पूरा कर सकते हैं। तो जब उन्हें बाद में पूछा गया तो उन्होंने बड़े कॉन्फिडेंटली जवाब भी दिया कि नहीं, मैं बिल्कुल भी, मेरे को प्रेशर फील नहीं हुआ और मैं कॉन्फिडेंट थी और मुझे पता था मैं जीतूंगी।
Third question, your coach Charles Atkinson was not allowed to accompany you to the Olympics. How did that affect your preparations? So इनके जो कोच थे चार्ल्स एटकिंसन, उनको जाना अलाउ नहीं किया था, गया था ओलंपिक्स में, क्योंकि इनका इशू हो गया था। कोचेस को एक एक्रेडिशन होता है, लाइक जैसे हम लोग पढ़ते हैं ना कि आपकी कॉलेज को या स्कूल को क्रेडिट मिला, एक्रेडिट हम कहते हैं ना, accredited, accredited, let me write that word for you guys, accreditation यानी कि किसी ने सर्टिफिकेट दिया हुआ है कि आ, ये चीज लाइक बेटर है या ये सही है। सो कोचेस जो होते हैं इंटरनेशनल पे जाने के लिए उनका एक एक्रेडिशन स्कोर होता है और you know एक नंबर ऑफ अलग अलग क्राइटेरियाज होते हैं जो फुलफिल होने होते हैं। तो चार्ल्स एटकिंसन उनके जो कोच थे वो उनका नहीं था, इसलिए उनको वहां पे जाने नहीं दिया गया था। तो क्या इस बात से उनको कोई फर्क पड़ा था उनके प्रिपरेशन में? Well, I did miss him there, but thankfully we had already done our homework and I was well prepared. तो अब आ, उन्होंने कहा MARY KOM ने कि भले ही मैंने उन्हें मिस किया, लेकिन हमने आ, सारी प्रिपरेशन कर रखी थी, हमने सारा काम कर रखा था and I was well prepared to fight on my own. Next question है, during your preparation for the Olympics you sparred with the male boxers of the Indian contingent, who was your favourite sparring partner? तो स्पारिंग यानी कि प्रैक्टिस करना जो होता है, बेसिकली रिंग के अंदर आप प्रैक्टिस कर रहे हो अलग-अलग अपने टेक्निक्स या जो भी बेसिकली बॉक्सिंग प्रैक्टिस कर रहे हो किसी के साथ, उसे स्पारिंग, स्पैरिंग कहा जाता है। सो ये फीमेल बॉक्सर्स ऑलरेडी है नहीं, और जो है वो सबसे बेस्ट तो यही खुद ही है। तो ये अपने आप को और बेटर बनाने के लिए ये मेल बॉक्सर्स के साथ आ, आ, अपनी प्रैक्टिस करती थी। तो ये अब इंटरव्यूअर पूछ रही, इंटरव्यूअर पूछ रही कि, कि आपका कोई फेवरेट पार्टनर था प्रैक्टिस करने को। तो MARY KOM हंसती है इस बात पे एंड कहती है, well I trained hard in Pune and the male boxers were kind enough to practice with me whenever I required them. To name a favourite would be unfair. तो जरा देखिए कैसे आंसर दे भी दिया और एक तरह से नहीं भी दिया इन्होंने। तो ये एक टेक्निक भी आपको समझनी है कि सेलिब्रिटीज और जितने भी लाइक ऐसे इंपॉर्टेंट पर्सन होते हैं वो कोई भी ऐसा कोई कमेंट नहीं करते जिससे किसी को बुरा लगे, वो हमेशा सारे स्टेटमेंट न्यूट्रल रखते हैं। तो यहाँ पे उन्होंने पहले हंस के जवाब दिया कि आ, मैं बहुत ही खुश थी कि मेल बॉक्सर्स ने, दे वर इतने अच्छे थे वो लोग कि उन्होंने मेरे साथ प्रैक्टिस करने के लिए राजी हुए, एंड मैं पुणे में थी तब मैंने ये किया था और मुझे बहुत मजा आया ये करने में। लेकिन किसी एक को चुनना सही नहीं होगा क्योंकि सभी ने किसी ना किसी तरह से मेरे को हेल्प की थी, तो मैं किसी एक फेवरेट को नाम नहीं देना चाहती हूं, ऐसा उन्होंने कह के ये जवाब दिया।
Next question, you were quoted saying Adams was very clever, a counter puncher, but although she carried power, she wasn't very tactical. I was scoring, but the judges were not pressing the buttons. Do you think dodgy judging was part of the reason for your loss in the semifinals? So अब ये इंटरव्यूअर ने एक कोट जो MARY KOM ने जो लाइन कही थी वो पूरी लाइन uh, कह रही है। कोट यानी कोट मार्केशन मार्क्स जहां से स्टार्ट हो रहे हैं वहां से लेके पूरा जितना कोट खत्म हो रहा है, ये पूरा लाइन MARY KOM ने कहा था एक इंटरव्यू में, एक लाइक uh, अपना स्टेटमेंट दिया था सेमीफाइनल्स में हारने के बाद। सो एडम्स यहाँ पे निकोला निकोला एडम्स करके जो बॉक्सर थी, यूके की एक बॉक्सर थी जिनके सामने ये हार गए थे, MARY KOM हार गए थे और ब्रॉन्ज मेडल उन्हें मिला था। सो, उनके बारे में ये कह रही है कि वो भले ही क्लेवर थी, काउंटर पंचर थी, आ, आ, लेकिन आ, आ, वो टैक्टिकल नहीं थी, वाजंट वेरी टैक्टिकल। एंड यानी कि टैक्टिकल यानी कि एक होता ना माइंड में हमारा एक प्लानिंग रहता है कैसे हम लोग प्लान करते हैं अपना गेम पूरा आगे, उसे बोलते हैं टू बी टैक्टिकल। भले वो पावर उनके पास था, उनके पंचेस में पावर थे, लेकिन उनका टैक्टिकल नहीं था। और भले ही बॉक्सिंग में स्कोर्स अलग तरीके से होते हैं, लाइक you know, तो इन्होंने भले ही स्कोर कर रही थी ये जीतने के लिए मैच, लेकिन जजेस जो है वो स्कोर नहीं दे रहे थे। सो, अब वो इंटरव्यूअर पूछ रही है कि क्या आपको ये जो गलत जजिंग हुआ, डॉजी डॉजी जजिंग यानी कि एक तरह से गलत पार्शियलिटी वाला जजिंग जो हुआ, क्या आपको वो लाइक रीजन लगता है अपने हारने का? तो MARY KOM कहती है yes I think some of the decisions were unfortunate and did not work to my benefit. तो ये देखो इसमें अब ये बहुत ही आ, ये जो स्टेटमेंट है बहुत ही कंट्रोवर्शियल हो सकता है, वो ज्यादा जजेस के बारे में बुरा नहीं बोल सकती है, ना ही you know कुछ और ऐसा कुछ बोल सकती है जिससे उनके करियर को असर पड़े। तो बड़ा टेक्टफुली अगेन इन्होंने टेक्टफुली आंसर कर दिया कि उनके डिसीजंस अनफॉर्चुनेट लगे, जो उनके लाइक लकी अनलकी लगे उनको, एंड उनके बेनिफिट में काम नहीं आए, ऐसा उन्होंने आंसर देके इसे खत्म किया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, India manage managed just 6 medals in the 2012 Olympics, even though we are a nation of one is to three billion people. Where do you think a change is required to get help us win medals that are proportionate with the our population? तो वर्ल्ड पॉपुलेशन के साथ कंपेयर करते हुए कहा है कि हम लोग कितने कम मेडल्स जीतते हैं, तो क्या ऐसा करना चाहिए जिससे हमारा भी हम लोग इतना मेडल ज्यादा ला सके, जितनी पॉपुलेशन है उस हिसाब से ज्यादा मेडल ला सके। सो MARY KOM का आंसर है I think more and more people should take up sports as a full time career if we want more gold medals. So simple सा आंसर है, हमारे यहाँ पे स्पोर्ट्स को कोई सीरियसली नहीं लेता है, और अगर स्पोर्ट्स को सीरियसली लेते हैं तो पेरेंट्स उन्हें बच्चों को नहीं आगे जाने देते हैं, या कोई ना कोई कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होता है जिससे बच्चे भी खुद आगे जाके लाइक वो उसको फुल टाइम करियर नहीं सोचते हैं। एक्सेप्ट क्रिकेट के अलावा दूसरों को किसी और स्पोर्ट्स में ज्यादा इंटरेस्ट भी नहीं है हमारे यहाँ पे। सो, ये सारी रीजंस है।
More corporate should come in and sponsor players so that the players don't have any financial pressure and can just focus on their games. So again किसी का प्रॉब्लम फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो सकता है कि यार जो भी इक्विपमेंट लेना होता है, जो भी ट्रेनिंग का खर्चा है या जो भी चीजें हैं अलग-अलग, वो नहीं कर पाते प्लेयर्स लोग, अच्छे प्लेयर्स लोग। एंड इसीलिए वो चाहती है कि बहुत सारे अलग कंपनीज एंड अलग लोग जो प्राइवेट लाइक खुद के लोग हैं जो वो लोग स्पॉन्सर करें प्लेयर्स को, स्पॉन्सर करें नहीं खुद खुद पैसा दे एंड वो प्लेयर्स को मोटिवेट करे ताकि प्लेयर अपना सिर्फ टैलेंट पे फोकस कर सके और उसे पैसों की फिक्र ना करनी पड़े। अगर आपने दंगल मूवी वगैरह देखी होगी या MARY KOM मूवी भी देखी होगी या कोई भी स्पोर्ट्स मूवी देखी होगी तो आपको पता होगा, दंगल मूवी का एग्जाम्पल मुझे एक याद आ रहा है जिसमें फादर कितनी कोशिश करता है अपने बच्चों को बॉक्सिंग में भेजने के लिए, इतनी ट्रेनिंग कराने के लिए। अब उसको पैसे का प्रॉब्लम होता है तो वो आपने अगर वो सीन आपको याद होगा तो चिकन का रेट वो कितना कम कराता है जहां से उन्हें चिकन लेना होता है। फिर वो उन्हें कहता है कि अगर ये जीत जाएगी तो आपके बो लाइक दुकान के बाहर वो बोर्ड लगेगा उसका, सब लोग आपसे ही चिकन लेंगे तो आप मुझे सस्ते में बेचो। फिर वो एक कुकर वाले कंपनी को अप्रोच करते हैं और उन्हें अपने आ, बेटियों को स्पॉन्सर कराने के लिए कन्विंस करते हैं कि आपके कुकर के हर पोस्टर पे इनका नाम लगेगा तो सब लोग आपका कुकर खरीदेंगे, ये जीत के आएंगी बेटियां। तो ये जो है वो स्पॉन्सर यानी कि पैसे कोई और दे रहा है, आपकी, आपको सिर्फ अपना मेहनत करना, आपको टैलेंट दिखाना है। तो ये MARY KOM चाहती है कि बहुत सारे लोग अगर कॉर्पोरेट्स वगैरह ये सब लोग करना शुरू करे तो बहुत सारा टैलेंट हमारे यहाँ पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, do you think interest in boxing in India will ever go beyond the Olympics? तो ये तो सिर्फ ओलंपिक्स, ओलंपिक्स सिर्फ एक ही गेम है, एक ही इंटरनेशनल गेम है। इसके अलावा बॉक्सिंग हर जगह, बहुत जगह होती है, बहुत प्रोफेशनल लेवल पे होती है। अमेरिका वगैरह में तो बॉक्सिंग प्रोफेशनल लेवल पे लाइक वो मैचेस होते ही रहती है। हमारे यहाँ पे you hardly hear about कि कोई बॉक्सिंग मैच चल रही है और लोग इतना पागल हो रहे हैं वो मैच देखने के लिए या एनीथिंग, राइट? तो हमारे यहाँ पे उतना कोई क्रेज नहीं है बॉक्सिंग का। सो वो पूछ रहे हैं कि क्या आपको लगता है कि बॉक्सिंग का इंटरेस्ट हमारे यहाँ पे हो सकता है? सो MARY KOM पॉजिटिवली आंसर की थी, yes I am sure that in a few years boxing will be very popular among everyone in India all the year round. पूरे पूरे साल पूरे इंडिया में बड़ा ही पॉपुलर स्पोर्ट्स हो जाएगा बॉक्सिंग, ऐसा MARY KOM का मानना है। Next, how, uh, how aware are Indian women of their nutritional requirements? Diet and nutrition must have been a key factor in your conditioning for the Olympics. Do you think nutrition is a neglected area in Indian sports? तो हमारे यहाँ पे एक इन जनरल ही न्यूट्रिशन को लेके इतना कोई लोगों को नॉलेज नहीं है। अभी जाके I think कहीं ना कहीं लोग थोड़ा सा फिट फिटनेस की तरफ बढ़ रहे हैं, लोग फिटनेस की तरफ you know ध्यान दे रहे हैं, वर्कआउट्स कर रहे हैं। I see more and more women into you know workout gyms and everything. जो पहले सिर्फ एक मेल डोमिनेटिंग पूरा माना जाता था, वो भी अब लाइक फीमेल्स भी बहुत फिटनेस को लेके आगे आ रही है। योगा बोलो या जो भी एक न्यूट्रिशन वाइज हम बोले, तो अभी ये चेंजेस आपको देखने मिलेगा। सो, ये अब कह रहे कि क्या हमारे यहाँ पे लोगों को इसका पूरी तरह से नॉलेज है कि नहीं, आपको क्या लगता है, एंड क्या न्यूट्रिशन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो आपने क्या किया क्या नहीं किया, ये क्वेश्चन है। So the awareness is growing now among the female athletes when it comes to nutritional requirements. तो ये भी कह रही है कि अभी लोग और अवेयर हो रही है फीमेल्स लोग कि कैसे अपना ध्यान रखना चाहिए खाने पीने में। Nutrition has definitely been a neglected area in Indian sports. I had to gain 3 kgs since I had to fight in 51 kg event instead of the usual 48 kgs that I fight in. तो ये जनरली 48 के 48 kgs के कैटेगरी में लड़ती थी, फ्लाई वेट या एटम वेट भी इसे कहते हैं, एटम वेट कैटेगरी। सो अब उन्हें 3 केजी गेन करना पड़ा 51 केजी में, क्योंकि ओलंपिक्स में 48 केजी का कोई कैटेगरी ही नहीं था। तो ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट करने के लिए उन्हें 51 केजी का कैटेगरी जो सबसे कम वाला है उसके लिए 3 केजी वेट अपना बढ़ाना पड़ा। So I had to focus on what to eat. I had gained weight by eating the right kind of healthy foods rather than bad saturated fats. तो लकीली कल ही हमने पढ़ा कि सैचुरेटेड फैट्स अनसैचुरेटेड फैट्स क्या होता है। सो सैचुरेटेड फैट्स जो हमारे लिए अनहेल्दी है वो नहीं खाना चाहिए, उससे आपको वेट गेन नहीं करना चाहिए। चिप्स, फ्राई फूड ये सब खा के आपको अपना वेट गेन नहीं करना चाहिए, वो कोई अच्छी बात नहीं है। आप कहोगे कि 3 केजी तो आसानी से कोई भी गेन कर सकता है, लेकिन हेल्दी प्रोटीन वाला चीज खा के गेन करना बहुत मुश्किल है, मसल गेन करना बहुत मुश्किल है, वेट गेन करना आसान है, मसल गेन करना बहुत मुश्किल है। सो, ये चीज यहाँ पे बात कर रहे हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how big a role did OGQ play in shaping the boxing scene in India for the better? तो ओलंपिक गोल्ड क्वेस्ट ये एक संस्था है जो पूरा ये सब देखती है इंटरनेशनल गेम्स के बारे में, एंड उन्होंने MARY KOM को बहुत हेल्प किया ओवरऑल, uh, क्योंकि uh, uh, ये पहली इंडिया से रिप्रेजेंटेटिव थी एंड एग्जैक्टली किसी को कुछ पता नहीं था कि कैसे इंटरनेशनल लेवल पे you know perform करते या जो भी है, you know एक पूरा एक रूटीन है। तो OGQ ने काफी इनकी हेल्प की थी, तो उसके बारे में क्वेश्चन है। MARY KOM का जवाब, OGQ really played an important part in my success. They helped me out whenever I needed something. They took care of everything, which helped me focus on my boxing and kept me stress free. तो वही बात MARY KOM ने कह दी पूरी कि उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, उनके वजह से ही मैं मेरा सक्सेस हो चुका हो पाया है, मैं मेडल जीती हूँ। उन्होंने हर चीज का ध्यान रखा मेरा, मुझे कभी कोई स्ट्रेस नहीं लेने दिया।
What's your opinion on the future of Indian boxing? तो आगे क्या सोचते हो आप फ्यूचर ऑफ इंडियन बॉक्सिंग के बारे में? Future is very bright and I am sure many more boxers will get medals for us. तो ये कहती है कि फ्यूचर तो ब्राइट है, आ, आगे बहुत और बॉक्सर्स आएंगे जो मेडल्स लेके आएंगे। नेक्स्ट है, do you find it difficult to convince your children not to fight when they watch you go out and do it in style all the time? तो अब ये कह रही कि उनके बच्चे हैं जो ट्विंस है और उनके एक, एक और लड़का भी है, टोटल तीन बच्चे हैं MARY KOM के। सो, क्या उन्हें डिफिकल्टी होती है जब वो लड़ते हैं एंड, uh, उन वो तो माँ को ही देख रहे हैं कि अरे, um, आप भी तो लड़ाई कर रही हो तो हम क्यों नहीं कर सकते ऐसा। सो, वो क्वेश्चन है। So well I have twins and I yes sometimes it becomes really difficult to keep them under control. तो सिंपल सा उन्होंने आंसर दिया कि यस कभी कभार मुश्किल हो जाता है। आ, आपको जानने में ये लाइक, uh, खुशी होगी, आ, आपको जानने में ये खुशी होगी कि एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, MARY KOM के हस्बैंड जो थे वो खुद एक प्लेयर, फुटबॉल प्लेयर थे एंड इनके ट्विंस वगैरह जो है वो फुटबॉल काफी ये करते हैं उनके फादर के साथ। एंड, uh, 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 MARY KOM और उनके फादर का लव मैरिज है। जब वो दिल्ली में थी तब उनकी मुलाकात हुई थी एंड उनका, uh, क्रिश्चियन लव मैरिज है MARY KOM का। सो बस एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, will you train your kids to become boxers as well? So I haven't really thought about it as of now, just let their mother box. तो इन्होंने कहा कि मैंने सोचा नहीं इस बारे में, फिलहाल सिर्फ उनकी माँ को बॉक्स करने दीजिए, मतलब खुद की बात कर रही है वो, फिलहाल मैं सिर्फ बॉक्सिंग पे ध्यान दे रही हूँ, मैंने अपने बच्चों के बारे में नहीं सोचा है। You have broken several stereotypes about the women in India by showing that women can compete with men in any field. But how good are you at the traditional feminine activities like cooking? तो आप कह रहे कि आपने बहुत सारे स्टीरियोटाइप, स्टीरियोटाइप यानी कि एक जो सोसाइटी ने टैग लगा के रखा हुआ है कि लड़कियां ऐसे ही कर सकती है, लड़कियां ये नहीं कर सकती है, लड़के ही ऐसा कर सकते हैं, लड़के ये नहीं कर सकते। तो ये जो सारे स्टीरियोटाइप है कि, अ, अ, एक फॉर एग्जांपल, अ, मुझे ये जो, हाँ, अ, जो अ, अगर कोई लड़का बाल बड़े करता है, सो, अ, अ, माना, अ, लोग कहेंगे कि अरे तुम क्या लड़की हो जो बाल बड़े कर रहे हो। तो ये एक स्टीरियोटाइप है। हमारे यहाँ पे एक स्टैंडर्ड एक लोगों ने इमेज बना के रखी है कि बाल सिर्फ लड़कियां बड़े कर सकती है। तो ये गलत चीज, एक गलत प-, परसेप्शन है, एक गलत, अ, एक नजरिया है। अगर पहले की बात किया जाए तो पहले के जमाने में सभी के बाल बड़े होते थे, राइट। ऐसा किसी ने ये जेंडर, अ, रोल बना के रख दिया कि फीमेल जेंडर ही बाल बड़े रख सकती है या मेल नहीं रख सकते। तो वैसे यहाँ पे क्वेश्चन है कि बॉक्सिंग सिर्फ विमेन, अ, मेन का खेल है, विमेन नहीं खेल सकती है। तो ये सारे बहुत सारे उन्होंने स्टीरियोटाइप तोड़े हैं अपने लाइफ में बचपन से लेके लाइक you know अभी तक में। और वो कह रही कि ये सब तो ठीक है, लेकिन क्या आप जो ट्रेडिशनल फेमिनाइन फीमेल के जो एक्टिविटी है, जो विमेन को आना चाहिए, कुकिंग, घर संभालना, वो सब, क्या वो आप जानती हो? तो ये क्वेश्चन किया है इंटरव्यूअर ने। MARY KOM ने कहा well I am good at cooking and other household work too. तो ये उन्होंने कहा कि यस, वो तो मैं जानती हूँ, मैं बहुत अच्छा खाना बनाती हूँ एंड घर का काम भी करती हूँ। Would you be interested in coaching Indian women in boxing one day? तो let's see in the future maybe yes. तो ये एक्चुअली इंटरव्यू पुराना है, तो तभी ये इनका संस्था वगैरह चालू नहीं था जब MARY KOM ने अपना खुद का लाइक फाउंडेशन चालू किया था, जिसमें वो ट्रेन करती है आज की तारीख में बहुत सारे not only Indian women, boys सबको वो लाइक कोच करती है बॉक्सिंग के लिए। तो उन्होंने कहा let's see in the future maybe yes. तो तभी से उनके दिमाग में शायद था ही कि उनको करना है। Last question, what do you prefer being called, super mom और सुपर बॉक्सर? सो, uh, क्या आपको बुलाना, आपको लाइक लोग बुलाएंगे आपको अच्छा लगेगा, मॉम, सुपर मॉम या super boxer? So I love being a mom, that's the best thing that has ever happened to me. तो वो कहती है कि मुझे मॉम बनना ज्यादा पसंद है, लोग मुझे सुपर मॉम कहेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। अवार्ड्स एंड रिकॉग्नाइजेशन क्या क्या मिल चुके हैं, तो उन्हें बहुत सारे अवार्ड्स मिल चुके हैं। पद्मश्री, अर्जुना अवार्ड्स जो लाइक, uh, खेल लाइक, uh, स्पोर्ट्स के लिए मिलता है अर्जुना अवार्ड्स। सो ये सारे बहुत सारे अवार्ड्स मिल चुके हैं। अर्जुना अवार्ड्स इन 2003, पद्मश्री इन 2006, राजीव गांधी खेल रत्न के लिए कंटेंडर थी लेकिन बाद में उनको ये मिल चुका था, तो ये थोड़ा सा पुराना डेटा हो गया एक तरह से। सो 2007 में कंटेंडर थी यानी कि नॉमिनेट हुई थी। फिर people of the year Limca book of records में उनको, अ, लाइक ना, नाम आया था पीपल ऑफ द ईयर में। C N N I B N जो है और रिलायंस इंडस्ट्रीज का जो अवार्ड है रियल हीरोज, वो मिला उन्हें 2008 में। Pepsi MTV youth icon award जो होता है by AIBA, that is international boxing association के थ्रू 2008 में। मैग्निफिसेंट मैरी का टाइटल उन्हें दिया गया इन 2008। Felicitation by zombie students of federation at new Lamka YPA hall in 2008। Rajiv Gandhi Khel Ratna award, तो देखो, अ, 2009 में मैंने आपको अभी कहा कि राजीव गांधी खेल रत्न उनको मिल चुका है और 2007 में खाली वो नॉमिनेट हुई थी, 2009 में उन्हें वो मिल गया। International boxing association ambassador for women's boxing in 2009। आज की तारीख में ये, अ, इंटरनेशनल लेवल पे एम्बेसडर है, यानी कि सभी का, अ, सभी विमेन बॉक्सिंग का यू नो ये प्रमोशन करती है एंड इंटरनेशनल लेवल पे ये चीज प्रमोट करती है और उस चीज का जिम्मेदारी लिया हुआ है। Sports women of the year Sahara sports award 2010 में। इसके बाद भी इन्हें बहुत सारे अवार्ड्स मिल चुके हैं। 2020 रिसेंटली उन्हें एक अवार्ड मिला था, मैं चाहता हूं आप मुझे बताइए कमेंट में उन्हें कौन सा रिसेंटली अवार्ड मिला था। तो that was all about super mom MARY KOM. I hope आपको मजा आया होगा, आई होप आपको, अ, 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 समझ में आया। And like the video, share the video, subscribe to the channel. Thank you so much.